नमस्कार, स्वागत है ETN WEEKLY NEWS पर। मैं हूं Terina Tungkhang. आइए एक नजर डालते हैं बुलेटिन के मुख्य समाचार की ओर। 15 जनवरी को जिला प्रशासन ने विजयनगर में आयोजित किया सरकार आपके द्वार। 17 जनवरी को टीकाकरण अनिवार्य नहीं, केंद्र ने सुप्रीम कोर्ट से कहा। सोमवार को केंद्रीय बीमा योजनाओं के तहत अधिकतम कवरेज पर सीएम का जोर। 18 जनवरी को राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने सीमा क्षेत्र की परियोजनाओं पर की चर्चा। 19 जनवरी को सांसद तापिर गांव का दावा, अरुणाचल के एक युवक का चीनियों ने किया अपहरण। 20 जनवरी को जीरो में शुरू हुआ राज्य का स्वर्ण जयंती समारोह। अब समाचार विस्तार से। डोर टू डोर सेवाएं प्रदान करने के क्रम में चांगलांग जिला प्रशासन ने शनिवार को रिमोट सर्कल विजयनगर के माध्यमिक विद्यालय में सरकार आपके द्वार कार्यक्रम आयोजित किया है। एक दिन तक चलने वाले इस कार्यक्रम में विजयनगर सर्कल के कम से कम तेरह गांवों ने कार्यक्रम से लाभ उठाया है और विभिन्न सरकारी योजनाओं और सेवाओं का उनके दरवाजे पर लाभ उठाया है। ग्रामीणों द्वारा पशुपालन, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण, शिक्षा, आईसीडीएस के तहत योजनाओं का अत्यधिक लाभ उठाया गया। कार्यक्रम के दौरान पीआरसी, एसटी, जन्म पंजीकरण के मुद्दे, कई प्रशासनिक सेवाएं प्रदान की गई। इसके अलावा राज्यपाल के मियाओ दौरे के दौरान किया गया छाता और टॉर्च भी गांव बूढ़ा को सौंपा गया। 15 से 18 आयु वर्ग के लगभग 50 लाभार्थियों को कोविड 19 वैक्सीन की पहली खुराक और 18 वर्ष और उससे अधिक उम्र के लोगों को पांच खुराक दी गई। DC Devansh Yadav, ADC Shri Sunny K Singh, EAC एक दिवसीय सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में एजे लुंगफी, विभिन्न विभाग के अधिकारी और जननेता भी मौजूद थे। सोमवार को केंद्र ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी किए गए कोविड 19 टीकाकरण दिशा निर्देश किसी व्यक्ति की सहमति प्राप्त किए बिना जबरन टीकाकरण की परिकल्पना नहीं करते हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने 13 जनवरी को दायर एक हल्फनामे में कहा कि किसी भी व्यक्ति को उसकी इच्छा के विरुद्ध टीका लगाने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता है। इसने यह भी कहा कि भारत सरकार ने कोई एसओपी जारी नहीं किया है कि जो किसी भी उद्देश्य के लिए टीकाकरण प्रमाण पत्र के लिए ले जाना अनिवार्य बताया है। यह रेखांकित करते हुए कि कोविड 19 के लिए टीकाकरण चल रही महामारी की स्थिति को देखते हुए बड़े सार्वजनिक हित में है, सरकार ने कहा, विभिन्न प्रिंट और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्मों के माध्यम से यह विधिवत सलाह, विज्ञापन और संचार किया जाता है कि सभी नागरिकों को टीकाकरण करवाना चाहिए। हालांकि किसी भी व्यक्ति को उसकी इच्छा के विरुद्ध टीकाकरण के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। मंत्रालय ने यह भी बताया है कि 11 जनवरी 2022 तक कुल 1 मिलियन 52 करोड़ 95 लैक्स 43,602 खुराकें दी जा चुकी हैं और 90.84 प्रतिशत पात्र वयस्क आबादी को टीके की पहली खुराक मिल चुकी है। 61 प्रतिशत वयस्क आबादी ने अपनी दूसरी खुराक प्राप्त की है।
मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने सोमवार को केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई तीन बीमा योजनाओं जैसे जैसे प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना के तहत लाभार्थियों के अधिकतम कवरेज पर जोर दिया। सभी उपयुक्तों के साथ एक ई प्रगति बैठक के दौरान खांडू ने कहा, आम जनता विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्र में योजनाओं और लाभों के बारे में पता नहीं है और डीसी को सरकार आपके द्वार शिविरों के माध्यम से इन योजनाओं के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए कहा। जरूरतमंदों तक पहुंचना आपकी जिम्मेदारी है। ऐसी सभी कल्याणकारी योजनाओं की संबंधित विभागों के साथ नियमित समीक्षा बैठकें करें और जल्द से जल्द संतृप्त बिंदु पर पहुंचे। उन्होंने डीसी को बताया, ग्रामीण गरीबों के लिए यह बीमा योजनाएं बहुत फायदेमंद होंगी क्योंकि इनका लाभ उठाया जा सकता है। हमें इन योजनाओं को गांव तक ले जाने और अधिक से अधिक लाभार्थियों को नामांकित करने की आवश्यकता है। राज्यपाल बी डी मिश्रा और मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने मंगलवार को राजभवन में एक बैठक के दौरान राज्य के सीमावर्ती क्षेत्रों में चल रही बुनियादी ढांचा परियोजनाओं पर चर्चा की। राज्यपाल बी डी मिश्रा ने सीमावर्ती क्षेत्रों में परियोजनाओं के समय पर क्रियान्वयन और गुणवत्ता आश्वासन पर जोर दिया और कहा कि स्थानीय लोगों के आर्थिक विकास और सीमाओं की सुरक्षा को बनाए रखने के लिए सीमावर्ती क्षेत्रों में बनाए गए सड़कों, पुलों, सुरंगों और पटरियों को उच्चतम स्तर का होना चाहिए। उन्होंने सुरक्षा एजेंसियों को सड़क निर्माण के सर्वोत्तम तकनीकी और वैज्ञानिक तरीकों का पता लगाने की सलाह दी। उन्होंने सड़क परियोजनाओं का शुरू करते समय जिला अधिकारियों के साथ उचित समन्वय पर भी जोर दिया, यह कहते हुए कि केंद्र सरकार सीमावर्ती क्षेत्रों के विकास को उच्च प्राथमिकता दे रही है। मिश्रा ने कहा कि सीमावर्ती क्षेत्रों के गांव आर्थिक रूप से जी, जीवंत होने चाहिए और उनमें अच्छी सड़कें, स्कूल, चिकित्सा सुविधाएं और विश्वसनीय संचार नेटवर्क होने चाहिए। पूर्वी अरुणाचल प्रदेश से भाजपा के सांसद तापिर गांव ने बुधवार को अपने सोशल मीडिया हैंडल के माध्यम से दावा किया कि चीनी पीपल्स लिबरेशन आर्मी पीएलए ने 18 जनवरी को ऊपरी सियांग जिले के लुंगटा इलाके से भारतीय क्षेत्र के अंदर से एक अरुणाचली लड़के का अपहरण कर लिया है। उसकी पहचान 17 साल की मीरम तारोन के रूप में हुई है। गांव ने अरुणाचल टाइम्स को बताया कि मीरा अपने दोस्त जॉनी यांगे के साथ प्राकृतिक जड़ी बूटियों को इकट्ठा करने के लिए गहरे जंगल में घूम रहा था। गांव ने कहा, 18 जनवरी की शाम करीब छह बजकर तीस बजे चीनी पीएलए जो भारतीय क्षेत्र के अंदर थे, दोनों लड़कों को अगवा करने की कोशिश की। जॉनी मौके से भागने में सफल रहा, लेकिन पीएलए ने मीराम तारोन का अपहरण कर लिया। उन्होंने आगे बताया कि बुधवार को जॉनी निकटतम सर्कल मुख्यालय टूटिंग पहुंचे और ग्रामीणों और अधिकारियों को घटना की जानकारी दी। जॉनी और मीराम दोनों ऊपरी सियांग जिले के टूटिंग के पास जीदो गांव के रहने वाले हैं।
एमपी गांव ने अपने Twitter हैंडल पर अपहरण का मामला दिल्ली और राज्य के सर्वोच्च अधिकार के साथ पीएम नरेंद्र मोदी, केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को टैग कर उठाया है। इस संबंध में तेजपुर के PRO lieutenant colonel Harshvardhan Pandey ने रविवार को बताया कि चीनी सेना ने हमें सूचित किया है कि उन्हें अरुणाचल प्रदेश से एक लापता लड़का मिल गया है और लड़के की सुरक्षित रिहाई के लिए उचित प्रक्रिया का पालन किया जा रहा है। और अरुणाचल प्रदेश के नामकरण की 50वीं वर्षगांठ के महीने भर चलने वाले समारोह की शुरुआत लोअर सुबनसिरी जिले के जीरो में हुई, जहां 1972 में राज्य को अपना नाम और केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा मिल, मिला था। अरुणाचल प्रदेश के नामकरण के 50वें स्वर्ण जयंती समारोह के शुभ अवसर पर मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने उत्तर पूर्वी सीमांत एजेंसी नेफा के पहले एजेंसी पर पार्षद स्वर्गीय दानी कुनिया के पुतले पर पुष्पांजलि अर्पित की। स्वर्ण जयंती समारोह में भाग लेते हुए राज्यपाल brigadier doctor B D Mishra ने विशेष अवसर पर लोगों को बधाई दी और राज्य की प्रगति और विकास में योगदान देने वाले अरुणाचल प्रदेश के पूर्वजों को श्रद्धांजलि दी। राज्य भर में महीने भर चलने वाले इस पर्व का समापन 20 फरवरी 2022 को ईटानगर में 36वें राज्य स्थापना दिवस के जश्न के साथ होगा। कार्यक्रम के दौरान जीरो के में कैबिनेट की बैठक भी हुई। मंत्रिपरिषद समूहों को एक एक लाख रुपए की सावधि जमा के माध्यम के वित्तीय सहायता प्रदान करने का निर्णय लिया गया। सीएमओ से एक विज्ञप्ति में कहा गया है कि मुख्यमंत्री पेमा खांडू की अध्यक्षता में हुई बैठक में 300 प्राथमिक स्तर के संघों को उनके संबंधित घटक एसएसजी सेल्फ हेल्प ग्रुप द्वारा उपयोग के लिए माल परिवहन वाहन की खरीद के लिए दो लाख रुपए की पूंजीगत सब्सिडी जमा के माध्यम से वित्तीय सहायता प्रदान करने का भी निर्णय लिया गया। इसने 50 मौजूदा सरकारी स्कूलों को पेशेवर रूप से निर्धारित मानदंडों के आधार पर चुनने का भी फैसला किया, ताकि उन्हें प्रति स्कूल 12 करोड़ रुपए खर्च की अधिकतम सीमा पर गोल्डन जुबली मॉडल स्कूल के रूप में विकसित किया जा सके। और इसी के साथ ETN WEEKLY NEWS पर बस इतना ही। बाकी के खबरों के लिए जुड़ते रहिए Eastern Today News पर। धन्यवाद।